Hello guys, myself Mithilesh Kumar, founder of Education Ji online education portal. फिर से, हाँ, फिर से JEE Main 2022 का पोस्टपोनमेंट का डिमांड कर रहे हैं स्टूडेंट्स। 2021 में ये बहुत सारा चीज हो चुका है। अब फिर से ट्विटर पे और अलग प्लेटफॉर्म पे लोग फिर से डिमांड कर रहे हैं कि JEE Main 2022 Postpone होना चाहिए। तो मेरा ये कर्तव्य बनता है कि आपको सही इंफॉर्मेशन दे कि आप क्या करना चाहिए। हाँ, और हम लोग ये देखेंगे कि क्वेरीज क्या स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं और उनको क्या होना हो सकता है उसकी भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखते हैं, एक स्टूडेंट है, इन्होंने यहाँ मेंशन किया है ट्विटर पे कि sir please postpone the JEE Main first attempt to May. कब तक करना है? मई तक। अप्रैल में पेपर है, उनको मई तक चाहिए। कितना समय चाहिए उनको? लगभग एक महीना, तो उनका प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगा। इन्होंने लिखा क्या, but we need some time to prepare better. मतलब इन्होंने दो साल में बेटर प्रिपरेशन नहीं किया है। समझने वाली बात यह है कि मेरा कहना यह है कि अगर आपका दो साल से प्रिपरेशन चल रहा है तो ये समय एक मंथ मांगने की कोई ज़रूरी नहीं है। आप समझ रहे होगे मेरे पॉइंट को, क्योंकि कुछ स्टूडेंट तो ऐसे भी हैं जिन्होंने दो साल बहुत ज़्यादा मेहनत किया है। तो समय पे एग्जाम होना बहुत ज़रूरी है। आप 2021 का सीन देख चुके हो, कितना ईयर लेट हो चुका है। तो मेरा कहना ये है, मेरे को ये चीज़ को समझाना आपका है। इन्होंने एक और स्टूडेंट ने लिखा है JEE Main should conduct three and four attempt. इनको तीन और चार में होना चाहिए, ठीक है, ये डिमांड आपका हो सकता है, लेकिन लिखा हुआ है कि पोस्टपोन हो जाए, for this advance we should postpone. इनको चाहिए postpone so that inhale easily. ये इन्हें श्वास लेने में भी प्रॉब्लम हो रहा है। देखो, पता है मेरे को कि कुछ एग्जाम्स बहुत जल्दी आ गए हैं, लेकिन अगर जेईई मेन अप्रैल में कंडक्ट हो रहा है तो वो सही समय पे कंडक्ट हो रहा है, हमेशा ऐसे ही होता था। तो आपका ये मेंटल पहले से प्रिपेयर होना चाहिए था कि जो प्लस टू का एग्जाम है आपका, जो ट्वेल्थ का पेपर है, उसके जस्ट बाद हो जाते हैं एग्जाम जेईई मेन का, तो अभी भी सेम है। तो मेरा कहना ये है, आप सभी वैसे स्टूडेंट का जो आप ये काम कर रहे हैं इसको ना करें और अपने स्टडी पे ध्यान दे। जितना समय है वो स्टडी पे ध्यान दे, इससे डिस्ट्रैक्शन होता है और रिजल्ट कुछ नहीं आना है, आप ये श्योर हो जाएं।
रीज़न ये है कि गवर्नमेंट अब ये चाह रही है पूरा के पूरा कि समय पर एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए और एग्ज़ाम को समय से रिजल्ट देके बच्चे का एडमिशन हो सके। तो मैं वैसे स्टूडेंट जो ये सब कर रहे हैं और जो इसमें इन्वॉल्व भी हो रहे हैं, मैं उनको कहूँगा कि ये ना करें, आप अपने फोकस करें स्टडी पे, जो टाइम बचा हुआ है उसी में जितना बन सके अपने टेस्ट प्रैक्टिस को करके अच्छा स्कोर करने का कोशिश करें। मैं रीज़न ये भी बता देता हूँ नहीं होने का, पोस्टपोन क्यों नहीं होगा, ये श्योरिटी मैं बता रहा हूँ कि देखो आंध्र प्रदेश का जो इंटर का एग्जाम है वो पोस्टपोन हो गया, किसके कारण? जेईई मेन का शेड्यूल जब फाइनल हुआ तो अपना स्टेट गवर्नमेंट आगे पीछे एग्जाम को कर रही है कोलैप्स ना होने के लिए। हाँ, आप यहां देख सकते हो Karnataka PUC exam postponed to avoid clash with JEE Main. आप समझ सकते हो जब जेईई मेन फाइनल गवर्नमेंट ने कर दिया, इतना बड़ा इंडिया का एग्जाम है, तो जो दूसरे लोग जो हैं वो अपने कर्नाटका के स्टेट के कॉलेज स्कूल्स के जो एग्जाम है उसको पोस्टपोन कर रहे हैं, मतलब कि आगे पीछे कर रहे हैं। इसीलिए मैं आप सभी को ज़रूर कहूंगा कि आप अपने स्टडी पे फोकस करें, फिर से ये काम पोस्टपोनमेंट इधर उधर के बातों पे ना रहें और अपना स्टडी करें। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे भी कमेंट में आके उल्टा सीधा बोलेंगे, लेकिन मेरे को सही इन्फॉर्मेशन देना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा समय है ये नीचे कमेंट करने का। इससे अच्छा क्या है कि आप पढ़ाई कर लो, वो ज़्यादा बेटर है, रिजल्ट आएगा, ज़्यादा मजा आएगा, आईआईटी एनआईटी में एडमिशन मिलेगा। होप सो के वीडियो अच्छे लग रहे हैं। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.